इंदौर के एमजी रोड थाना क्षेत्र में एक महिला आरक्षक के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोपी मनीष शर्मा वर्तमान में सस्पेंड चल रहा है। आरोपी मनीष शर्मा ने महिला आरक्षक का अश्लील वीडियो भी बना रखा था, जिसको लेकर आरोपी मनीष ब्लैकमेलिंग कर डरा धमका रहा था। मामला इंदौर के एमजी रोड थाना क्षेत्र का है, जहां दो दिन पूर्व बाणगंगा थाने में पदस्थ एक महिला आरक्षक द्वारा रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी कि सस्पेंड आरक्षक मनीष शर्मा द्वारा उसके साथ दुष्कर्म किया गया। वहीं मनीष शर्मा द्वारा महिला के अश्लील फोटो और वीडियो के नाम पर ब्लैकमेल कर रहा है, जिससे परेशान होकर महिला ने रिपोर्ट एमजी रोड थाने पर दर्ज कराई है। क्योंकि घटनाक्रम बाणगंगा थाना क्षेत्र का है, इसीलिए एमजी रोड POLICE ने जीरो पर कायमी कर मामले को बाणगंगा थाने पर सौंपा गया है। वहीं POLICE आरोपी मनीष शर्मा की तलाश कर रही है। आरोपी मनीष शर्मा बाणगंगा थाने में आरक्षक रह चुका है वह विभाग द्वारा उसे बर्खास्त किया जा चुका है। वहीं POLICE अब सस्पेंड आरक्षक की तलाश कर रही है।
महिला आरक्षक ने हमारे यहाँ परसों यहाँ रिपोर्ट की थी कि वो डीआरपी लाइन से आई थी यहाँ पे रिपोर्ट करने और उसने बताया था कि मनीष शर्मा नाम का सस्पेंड या बर्खास्त आरक्षक है, उसने उसको धमकी देकर और कुछ फ़ोटो वीडियो वायरल करने का वो डर बताकर उसके साथ पिछले कई दिनों से कई बार उसके साथ गलत काम किया है। चूँकि घटनास्थल बाणगंगा क्षेत्र का है तो यहाँ जीरो की कायमी करके और बाणगंगा थाने को असल कायमी करवाई गई है और उसकी आरोपी की गिरफ्तारी के पूरे प्रयास किए जा रहे हैं।
Bureau report, Dabang news.